हेलो एंड नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, विंटर्स आ चुके हैं, विंटर्स हैव सेट इन, और हम हमारे क्लिनिकल प्रैक्टिस में देख रहे हैं कि सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ लोगों को काफ़ी परेशान कर रही है। Dry cough normal viral infections में हो सकती है, नॉर्मल जुकाम खांसी में हो सकती है, परंतु कुछ सीवियर इन्फेक्शंस जैसे कि निमोनिया, ट्यूबरक्लोसिस, टीबी की बीमारी, कोविड इन्फेक्शंस, कोविड नाइन्टीन के अंदर, इसमें भी सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ काफ़ी लोगों को परेशान करती है। आज हम आपको बता रहे हैं एक इंपॉर्टेंट कफ मेडिसिन जो सिर्फ ड्राई कफ में ही काम आती है, grillintussl. दोस्तों, grillintussl cough syrup इसका नाम है और इसके अंदर जो मेन कंटेंट है वो है levocloperastine. दोस्तों, levocloperastine यानी कि grillintussl, इसकी कुछ खासियतें हैं, इसलिए हमने सोचा आज आपको इस Cough Syrup के बारे में बताएंगे। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट इसकी खासियत यह है कि ये नॉन नारकोटिक सोर्स से बनती है, यानी कि इसमें कोई मादक पदार्थ नहीं होता। मादक पदार्थ जैसे कि कुछ Cough Syrup कोरेक्स, codeine वगैरह से बनते हैं, dextromethorphan, इसका भी एक नारकोटिक सोर्स का कनेक्शन है। तो दोस्तों, levocloperastine यानी कि grillintussl ये एक non narcotic cough syrup है। इसके अन्य Cough Syrup के मुकाबले काफ़ी कम साइड इफेक्ट्स हैं, ये भी इसकी एक खासियत है। दूसरी जो इंपॉर्टेंट जो बातें हैं, ये जो कफ की इंटेंसिटी है और फ्रीक्वेंसी है, यानी जो, जो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा गहरी खांसी आना, बहुत बारंबार आना, बार-बार खांसी आना, उसको भी जल्दी फर्स्ट डे से, पहले दिन से ये कफ की जो इंटेंसिटी है और फ्रीक्वेंसी है उसको कम कर देती है। ये छोटे बच्चों में भी सेफ है, खासकर दो साल से ऊपर के बच्चों में। छोटे बच्चों में जो नाइट टाइम अवेकनिंग है, रात को बार-बार जब बच्चे उठ जाते हैं खांसी करते हुए, और उनकी जो इरिटेबिलिटी है, चिड़चिड़ापन, उसको भी ये दूर करता है अच्छी तरह से। एडल्ट्स में, बड़े लोगों में खांसी काफ़ी जल्दी कम कर देता है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी कम है। बड़े लोगों में, एडल्ट्स में एक बीपी की जो मेडिसिन होती है, एस इनहिबिटर्स बोलते हैं उनको, जैसे कि रैमिप्रिल, लिंसोप्रिल, उस वजह से भी कई लोगों में खांसी देखी जाती है। यानी कि एक बीपी की मेडिसिन के साइड इफेक्ट के तौर पे खांसी जब आती है उसको भी ये कम करता है levocloperastine. और सब एजेस में सेफ है, छोटे बच्चों में, एडल्ट्स में और वयस्क लोगों में भी। दोस्तों, levocloperastine एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, यानी कि ये दवाई आपको डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन पर मिलेगी, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। और इसके जो इंडिकेशंस है, जैसे कि हमने आपको बताया, ये ड्राई कफ में काम आती है। जो ड्राई कफ नॉर्मली अस्थमा की वजह से है, सीओपीडी की वजह से है, स्मोकर्स कफ की वजह से है, निमोनिया की वजह से है, इन चीज़ इन चीज़ों में, इन बीमारियों में इसको हम काम में ले सकते हैं। इसके अंदर जो कंटेंट है आपको बताया हमने, levocloperastine, जो 5 एम एल के अंदर 20 मिलीग्राम्स ऑफ levocloperastine ये दवाई सिरप में मिलेगी आपको। दोस्तों, इसके जो आपको अभी हमने यूजेस बताए, इसके अभी आपको साइड इफ़ेक्ट्स बताएंगे। साइड इफ़ेक्ट्स में जैसे हर दवाई के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, levocloperastine के भी साइड इफ़ेक्ट्स हैं। हालांकि इसके साइड इफ़ेक्ट्स बाकी Cough Syrup के मुकाबले काफ़ी कम हैं। जो नॉर्मली साइड इफ़ेक्ट्स देखने मिलते हैं वो है हेडेक, सिर में दर्द होना, ड्राउजीनेस, डिजीनेस, मुंह सूखना, पाल्पिटेशन, दिल की धड़कन तेज हो, हो जाना, नोजिया, वॉमिटिंग वगैरह। कुछ लोगों में प्यास ज़्यादा लगती है, एक्सेसिव थर्स्ट लगती है, ये भी देखा गया है। दोस्तों, levocloperastine यानी grillintuss-L, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है, ये कैसे काम करता है? इसका दोस्तों ड्यूअल मोड ऑफ एक्शन है, यानी कि दो तरह से काम करता है। पहला, जो ब्रेन के अंदर सेंटर्स है कॉफ के, उनको सप्रेस करता है, उनको दबाता है, इस वजह से खांसी कम होती है। और दूसरा, जो लंग्स के अंदर ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री है, यानी लंग्स के अंदर जो हमारी सांस की नलियां है, एयर पैसेजेस है, उसके अंदर जो <coughs> सॉरी रिसेप्टर्स है, उनको भी सप्रेस करता है। यानी डुअल मोड ऑफ एक्शन एक तो ब्रेन पर भी है और एक लंग्स पे भी है। इस बात का ध्यान रखेंगे, इसलिए बहुत ही अच्छे तरह से Cough Syrup ये काम करता है। दोस्तों, ये हैबिट फॉर्मिंग बिल्कुल भी नहीं है, हालांकि आपको इसके डॉक्टर्स के एडवाइस पर ही इसको लेनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। दोस्तों, एक चीज़ और जो ध्यान में रखनी है आपको, वो ये है कि इसको बिल्कुल भी आपको वेट कॉफ में नहीं लेना है, यानी जिस खांसी, जो गीली खांसी होती है जिसमें बलगम आता है, म्यूकस आता है, उस तरह की खांसी में इसको उपयोग नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखेंगे। प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में आप डॉक्टर्स की एडवाइस पर ही आपको लेना है। ड्राइविंग करते समय Cough Syrup सेफ है, ड्राइविंग करते समय Cough Syrup ले सकते हैं अगर आपको सीडेशन वगैरह नहीं होता है तो। अल्कोहल के साथ लेना मना है, इस बात का ध्यान रखेंगे। दोस्तों, आशा करते हैं आपको हमने आज जो भी मेडिसिन की इंफॉर्मेशन दी, levocloperastine यानी grillintuss-L, ये आपके उपयोगी होगी। जो भी दवाई आप लेंगे आप आपके डॉक्टर्स के सलाह पर ही लेंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं डॉक्टर योगेंद्र अब आपको मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, JAIHIND।